डिलीट किया हुआ फोटोज और वीडियोस को किस तरीके से आप एक स्मार्टफोन में रिकवरी कर पाएंगे, सो इसके बारे में हम आज बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो सबसे पहले आपको दो चीज समझना पड़ेगा क्योंकि दो तरीके से फोटोज और वीडियोस डिलीट होते हैं। पहली चीज कि आप गैलरी से डिलीट करते हैं और जो गैलरी से डिलीट करते हैं वो रिसाइकल बिन में जाता है और जो रिसाइकल बिन में चला जाता है उसको आप थर्टी डेज तक आप रिकवरी कर सकते हैं। और एक ये डिलीट होता है कि आप गैलरी से भी डिलीट कर दिए और आप रिसाइकल बिन से भी डिलीट कर दिए, वो हो गया परमानेंटली डिलीट। अब आपके फोन में कहीं पर भी रहा नहीं। उस फोटोज को कैसे रिकवरी करेंगे इसी के बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पर हम गैलरी में आए तो यहाँ से एक फोटोज डिलीट होता है और दूसरी चीज़ कि यहाँ पर डिलीट होकर के रिसाइकल बिन में आता है। सो यहाँ से भी अगर आप डिलीट कर देते हैं तो किस तरीके से आप रिकवरी कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको प्ले स्टोर के अंदर आना है और यहाँ पर सर्च करना है डिस्क। जैसे आप करेंगे तो यहाँ पर डिस्क डीजर आ जाएगा, सिंपली इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर ये एप्लीकेशन मिल जाएगा। इसको पहले से मैं इंस्टॉल कर लिया हूँ, तो यहाँ से हम डायरेक्ट इसे ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर मिलेगा फोटोज, यानी आप फोटोज को सर्च कर सकते हैं और सर्च फॉर वीडियोज, यानी दोनों में से अगर आपको फोटोज चाहिए या फिर वीडियोज चाहिए तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं। तो फोटोज में करेंगे तो यहाँ पर सारा फोटोज यहाँ पर आने लगेगा। तो जैसे हम वीडियोज करते हैं तो क्लिक करते हैं और यहाँ पर गो सेटिंग में जाते हैं और इसे यहाँ से अनेबल करना होगा क्योंकि अलाउ देंगे आप अपने फाइल का तभी ये एक्सेस कर पाएगा। सिंपली इस पर हम करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं ये रिसर्च होने लगा है, रिकवर होने लगा है। तो यहाँ पर ये सर्च कर रहा है और जैसे ही सर्च हो जाएगा यहाँ पर शो करने लगेगा धीरे धीरे। तो यहाँ पर थोड़ा सा नेटवर्क की वजह से थोड़ा सा स्लो है, तो ये थोड़े से वेट करते हैं अभी हम। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से फोटोज और यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरीके से वीडियोस आने लगे हैं। तो ये आपके वीडियोस जो डिलीट हुए हैं वो भी है, लेकिन एक चीज़ आपको ध्यान देना होगा कि इसमें वो भी वीडियोस शो करेंगे जो आपके गैलरी में होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर छांटना होगा कि आपको चूज करना होगा कि कौन सा मेरा डिलीटेड है, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत तो ज़रूरी याद होगा कि जो आपके वीडियोस डिलीट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपको गैलरी में भी शो होता है। तो थोड़ा सा यहाँ पर दिक्कत यह है कि आपको खुद से डिसाइड करना होगा, चूज करना होगा कि कौन सी वीडियोस मेरा डिलीटेड है और कौन सा मेरा भी गैलरी में मौजूद है। तो ये चीज़ अपने गैलरी का तो हर कोई याद रखता ही है। तो इस तरीके से आप रिकवरी कर सकते हैं। और अगर आप डाउनलोड करना है तो सिंपली आपको क्या करना है, टिक करना है और टिक करने के बाद यहाँ पर रिकवर पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप रिकवर पर क्लिक करेंगे तो आपको फाइल चूज करने का ऑप्शन आएगा। तो अगर आप डायरेक्ट अपलोड करना चाहते हैं गूगल ड्राइव पर तो यहाँ पर आप रिकमेंड कर सकते हैं। अगर आप फाइल में सेव करना चाहते हैं तो इस पर आप क्लिक कर सकते हैं और कहीं अपलोड करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करना है। तो अगर आपको फाइल में करना है तो सिंपली इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर फाइल चूज करने के लिए आएगा कि किस फाइल में आप इसे सेव कर सकते हैं। तो कोई पर्टिकुलर फाइल में आपको क्लिक करना है, जैसे कि अगर हम यहाँ पर एंड्रॉयड में करते हैं, उसके बाद यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं फोल्डर सेलेक्ट हो गया है और यहाँ पर यूज this folder, मतलब इस फोल्डर को हम मीडिया वाले फोल्डर को यूज कर सकते हैं। तो सिंपली जिस तरी-, तो जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये जो है वो अलाउ मांगेगा कि आप इस जगह पर आप मीडिया को एक्सेस कर सकते हैं। तो सिंपली आप क्या करेंगे, इस पर अलाउ पर क्लिक करेंगे तो ये इस जगह पर सेव हो जाएगा। यहाँ पर सेविंग फाइल्स लिख दिया, तो यहाँ पर देखिए फाइल सेवेड सक्सेसफुली, तो ये हो चुका है। तो इस तरह टाइप का आप करके अपने फोटोज़ को, अपने वीडियोस को आप रिकवर कर सकते हैं। तो यहाँ पर एग्जिट आना है और यहाँ पर आपको सर्च फॉर फोटोज़ को क्लिक करना है। अगर फोटोज़ आपको चाहिए तो फोटो पर करेंगे, जस्ट उसी टाइप का यहाँ पर पूरे तरीके से शो होने लगेगा और शो होगा। आप जिसको डाउनलोड करना चाहते हैं वही सेलेक्ट करना है और उसी टाइप का आपको फाइल वगैरह सेलेक्ट करके यहाँ पर रिकवर कर लेना है। तो इस तरीके से आप अपने फोटोज डिलीट हुए या फिर वीडियोस डिलीट हुए चीज़ को आप रिकवर कर सकते हैं और फिर से वापस उसको ला सकते हैं। अगर वीडियो यूजफुल लगी होगी तो जरूर दूसरे के पास शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आएगी तो जरूर से कर दीजिएगा लाइक एंड चैनल पर नए होंगे तो कर लीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।